हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू जैदेव क्लासिस फॉर जियारेफ इन पॉलिटिकल साइंस कैसे हैं आप सब फ्रेंड्स इस मिनाक्षी सिंग और आज हम यहाँ पर डिसकस करने वाले हैं आज हम लोग मोग टेस्ट 4 को डिसकस करेंगे यहाँ पर सो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें इससे क्या होगा जब भी मैं कोई न्यू वीडियो आप लोग के लिए लेकर आऊंगी उसका नॉटिफिकेशन आपको मिलेगा और आप मेरे सभी वीड आती हूं आप सब जानते हैं और पिपकर 2 में चल रहा है रिवीज़न कोर्स और पॉलिटिकल साइंस क्रैश कोर्स और कल से एक न्यू को है जिसका नाम है प्राक्टिस क्यूर्स ओन ngay तो जो बच्चे आना चाहते हैं गीए तो बच्चे आ सकते हैं मेरा रफरल कोड हैаются अक्षी लाइफ and you can get 10% off on your plus subscription जब आप इसे use करेंगे तब ठीक है so चले start करते हैं आज की class को so first question है first question ये रहा आपके सामने what constitutes the main in Aristotle social structure what constitutes the main in Aristotle social structure wealthy class, poor citizen, middle class या artisan class so उसका correct answer क्या होगा चीक इसके हिंदी में आपको दिखा देती हूँ एक बार अरस्तु की समाजिक सरशना का मतलब है धन्वान वर्ग, गरीब नागरिक, मध्य वर्ग या कारिगर वर्ग उसका correct answer बताने है आपको अरस्तु की समाजिक सरशना का क्या मतलब है धन्वान वर्ग, गरीब नागरिक, मध्य वर्ग या कारिगर वर्ग चीक इसका correct answer जो हो जाएगा middle class option number C इसका correct answer हो जाएगा next question है whom did Machiavelli blame for moral degradation of Italy to the prince, the church, aristocracy या correct people तो Machiavelli blame करते हैं moral degradation of Italy के लिए किसको तो आपको बताना है हिंदी में देख लिजे question Italy के पतन के लिए Italy के नैतिक पतन के लिए Machiavelli ने किसे दोशी ठहराया है तो राजकुमार को, चर्च को अरस्तुवाद और या भरस्ट लोग correct answer बताना है आपको ठीके, तो इसका correct answer जो हो जाएगा इटली के नैतिक पतन के लिए Machiavelli ने किसको दोशी ठहराया तो वो चर्च को ठहराते हैं ठीके, ध्यान रखिएगा Machiavelli blame करते हैं moral degradation of Italy के लिए किसको? The Church को Next question, question number third ध्यान से पढ़िएगा question For he girl, which one of the following is correct? Family is thesis, bourgeoisie society is antithesis and state represents synthesis Rational is real and real is rational Contradiction are not obstacle preventing us reaching truth D option है, all of above Correct answer बताना है Hindi देखनी है Hindi देख लीजिये चिसका correct answer जो जाएगा? वो जाएगा all of above ठीके, all of above is the right answer Hindi में समझ लेते हैं परिवार थीसिस है बुचुर्वा समाज थीसिस विरोधी है राजी विशलेशन जो राजी शंशलेशन का प्रतनेत करता है तरसंगत वास्तविक है वास्तविक तरसंगत है जोदा भास हमें सच्चाही तक पहुचने रोकने वाली बाधाय नहीं है तो correct answer क्या हो जाएगा? उप्रोक सभी हो जाएगा, ठीके? तो all of above is the right answer नेक्स कुशन है तो लेसली स्टेफन है, काल मार्क्स है, कैले है, चैस मिल है correct answer क्या होगा? निमलिखित में से किसने बैंथम के दर्शन को सूर दर्शन के अलुशना करके बोला है तो टिफन है, काल मार्क्स है, करलाएं है, जैस मिल है तो correct answer हो जाएगा, option number C चीक है, option number C इस का correct answer हो जाएगा who among the following तो भई काले जो है, ये criticize करते हैं बैंथम philosophy को, pick philosophy कहके तो ये ध्यान रखेगा next question है which of the following is correct so far as John Rawls writing are concerned तो देखिए कौन सी है और कौन सी नहीं a theory of justice, political liberalism, the law of people, all of above ठीक है, correct बताना है, हिंदी देख सकते हो आप John Rawls के लेखन के संबद में निमलीखित में से कौन सा सही है ठीक है, इसका correct answer हो जाएगा, option number D उप्रोक्स अभी, theory of justice है बच्चो 1971 का ये आपका 1971 का है, ये आपका 19, 19, 3 का है, ठीक है दोनों तो ये धियान रखिएगा, तीनों बुक्स जो है, theory of justice, political, liberalism, law of people ये तीनों ही John Rawls की most important books है next question है, question number 6, which one of the following Mao has not said अब इन में से कौन सा Mao ने नहीं कहा है political power grow out the barrel of gun, 3 years of hard work, 10,000 years of happiness atom bomb is real tigers, a revolution is not a dinner party इसमें correct answer, हिंदी में देख लो एक बार निमली कित में से कौन सा Mao ने नहीं कहा है, राजनितिक सक्ती बंदूग की barrel से बाहर बढ़ती है, 3 साल की कड़ी मैनत, 10,000 साल की खुशी है, atom bomb असली बाग है और एक क्रांती डिनर पाटी नहीं है इसमें right answer आपका option number C हो जाएगा, ठीक है कि atom bombs is real tigers, तो यह उन्होंने नहीं कहा है very good, next question, question number 7, which one of the following statement is true behavioralism is based on stimulus, response, paradism post-behaviorism consist करता है 7 tenets को post-behaviorism wholly negative, negate करता है behavioralism को there is a no difference between behaviorism and behaviorism question देखिए पटापट हिंदी देखनी है, हिंदी दिखा देती हूँ, दो मिनट रुकेगा यह रहा हिंदी मिलिखित कत्नों में से कौन सा सही है इसका correct answer जो हो जाएगा, तो हो जाएगा option number B ठीक है, तो option number B, post-behaviorism में consist करते है 7 tenets, ठीक है, तो option number B, इसका correct answer हो जाएगा ठीक है, behavioralism में 8 बताते हैं David Easton और इसमें बताते हैं 7, ठीक है, तो ध्यान रखेगा question number 8, given below two statement दी हुई है, एक assertion है दूसरी reason है, तो Karl Marx term early socialist as utopian socialist reason कहता है, they attack the capitalist system itself question देखें वड़ाफट हिंदी देख लिजे इस question की Karl Marx ने शुरुवाती समाजवादियों को utopian समाजवादी की संग्या दी और उन्होंने स्वैं पूंजीवादी ववस्था पर हमला किया इसका correct answer हो जाएगा option number B, ठीक है, देखो option number B क्यों होगा, Karl Marx ने शुरुवाती समाजवादियों को utopian समाजवादी की संग्या दी अब utopian बोला किसे जाता है यह धियान रखतना utopian समाजवादी यानि की in provocation जो बात है इक तरह से करतें बाते करते हैं ठीक है लेकर लेकिन को उननों B, और उनल्द शुरुवाती समाजवादियों को क्या बोलते हैं यूटोप yhtर ववस्ता पर हमला किया, तो इसका right answer देगो, इसमें correct तो आपके ये स्पस्टी करण नहीं है, बट दोनों ठीक है और ऐ का सही स्पस्टी करण नहीं है, तो correct answer इसका option number B ही होगा, next question, question number nine, identify करना है correct sequence, platoos के four components of virtue का, कि जस्टिस करेज टैंपरेंज एंड विज्डम हिंदी देखनी है हिंदी दिखा देती हुए आपको हिंदी यह रही प्लैटो ने पुन्य के चार घटकों को सही करम में पहचानना है पहले कौन सा आएगा फिर कौन सा आएगा नियाय साहा स्वभाव बुद्धी यह यहाँ पर बताया गया है जस्टिस करेज टैंपरेंज एंड विज्डम इसका करेक्ट आंपसर देखो सबसे पहले आएगा आपका विज्डम परस्ट नमबर पे ठीक है सेकिंड नमबर पे आएगा करेज थर्ड नमबर पे आएगा टैंपरेंज फोर्थ नमबर पे आएगा जस्टिस तो आप देख सकते हो correct answer क्या हो जाएगा option number C ऐसी हिंदी में आजो पहले आएगा बुद्धी ठीक है फिर आएगा साहस फिर स्वभाव फिर नहीं आए correct answer हो जाएगा option number C very good last question आज की class का most important question है match करना है list 1 को list 2 से select करना है correct जो quotes आपको दिये हुए है सावर कर M.N. Roy और विंदो घोष चैप्रकाश नराएग हिंदी देखनी है ये रही हिंदी इसकी इसको हम कर लेते हैं ठीक है M.N. Roy कानपूर शणयंत्र सावर कर सभी राजनीती का हिंदू करण करें और विंदो घोष एक गुप्त समाच है ना और जैप्रकाश नराएग भारतिय राजनीती करण के पुन्ह निर्मान की दली पुस्तक के लेखत ऐसी आजो इसमें सावर कर हो जाएगे हिंदूिज्म, M.N. Roy, कानपूर कौन सी परेसी केस और विंदो घोष, लोटास एंड डैगर वाले से हो जाएगा और जैप्रकाश नराएग और प्ली और रीकंस्ट्रक्शन हो जाएगा तो थैंक यू सो माच आज के लिए इतना ही, अगर आप लोगों को ये मोक्तेस पसंद आया तो जरूर लाइक करें थैंक यू, थैंक्स पर वाचिंग, बाइबाइ टू ओल, बाइबाइ